और हम क्यों कह रहे हैं कि इस घोटाले के अंदर एक और बड़ा घोटाला है, वो इसलिए क्योंकि बाकायदा Punjab national bank की तरफ से एक लेटर जारी किया जाता है जिसमें लिखा होता है कि आप लुकआउट नोटिस जारी कीजिए इन दोनों शख्स के ऊपर। 31 तारीख को FIR दर्ज होती है, मगर उससे पहले ही उड़नछू हो जाते हैं nirav modi. तो स्वाभाविक सी बात है, यह आसान तो नहीं है। और देश ये सवाल इसलिए पूछ रहा है क्योंकि विजय माल्या, ललित मोदी और अब ये मामा भांजा, देश का पैसा है ये। इस मुद्दे पर अब तक की बड़ी बातें क्या हैं, हम सीधे रुख करना चाहेंगे अमांद्रा का।
बिल्कुल अभिसार, देश के दूसरे सबसे बड़े सरकारी बैंक को करोड़ों की चपत लग गई है। 11,500 करोड़ का महाघोटाला मामा भांजे ने इसे अंजाम दिया। PNB में 11,500 करोड़ का महाघोटाला उजागर हुआ है। nirav modi और उसके मामा ने इस पूरे घोटाले को अंजाम दिया है। nirav modi, मेहुल चौकसी पर घोटाले का आरोप लगा है। डायमंड किंग के नाम से जाना जाता है nirav modi. मेहुल चौकसी भी जाने माने डायमंड ज्वेलर है। PNB के डिप्टी मैनेजर ने बिना बैंक को बताए चूना लगाया, बैंकिंग की व्यवस्था का ही एक तरह से मिसयूज किया, बिना बैंक को बताए चूना लगाया, विदेश में भारतीय बैंक से पैसे लिए, पैसे लौटाए नहीं। ये पैसे जो लिए सामान खरीदने के नाम पर। घोटाला खुलने से पहले नीरव के देश से भागने का शक जताया जा रहा है, क्योंकि देश में नहीं है nirav modi, इस वक्त विदेश में है और घोटाला खुलने से पहले वो देश से चले गए, शक तो होगा ही। PNB ने नीरव और मेहुल पर लुकआउट नोटिस की मांग करी है। PNB की तरफ से बाकायदा वो चिट्ठी सामने आई है जिसमें PNB ने यह मांग की है कि जांच एजेंसियां नीरव और मेहुल पर लुकआउट नोटिस जारी करें। यानी गिरफ्तारी की तलवार तो लटक रही है, लेकिन फिलहाल देश में नहीं है nirav modi. मेहुल चौकसी के खिलाफ भी लुकआउट नोटिस की मांग की है। Punjab national bank का ये महाघोटाला और इससे जुड़ी ये बड़ी बातें थी। अभिसार,
शुक्रिया आपका मांद्रा। और लगातार हम आपको इन दो शख्स के चेहरे बता रहे हैं, मामा भांजा। और सवाल ये भी, सवाल ये भी कि इतने आसानी से देश छोड़कर कैसे चले जाते हैं। ये देखिए, एक तरफ nirav modi, जी हां, और दूसरी तरफ मेहुल चोकसी। सवाल यही हम जो लगातार पूछ रहे हैं कि अगर 29 तारीख को Punjab national bank जो है, Punjab national bank जो है वो इतनी एक कहता है कि आप लुकआउट नोटिस जारी कीजिए, और अगर 31 तारीख को FIR दर्ज होता हो जाती है तो मेहुल चोकसी या nirav modi इतनी आसानी से देश छोड़कर कैसे भाग जाते हैं, कैसे भाग जाते हैं? इन्हें क्या कोई टिप ऑफ दी गई है? यह प्रश्न अपने आप में उठना लाजमी है। कितनी आसानी से हमारा पैसा एक बार फिर, एक बार फिर इतिहास खुद को दोहरा रहा है।
और हम सीधे रुख करना चाहेंगे, मेरे सहयोगी ओपी तिवारी इस वक्त जुड़ रहे हैं, उनके साथ अमांद्रा भी हैं। ओम प्रकाश, मैं आपके जानना चाहूंगा, ये जो 29 तारीख को PNB ने बाकायदा यहां पर लुकआउट नोटिस जारी करने का लेटर जारी किया और 31 को FIR दर्ज हो जाता है, मैं आपसे समझना चाहूंगा कि नीरव मोदी देश से भागा कब? FIR दर्ज होने से पहले या PNB ने जो लेटर लिखा था उससे भी पहले?
जी अभिसार, ओम प्रकाश इस वक्त न्यूज रूम में मेरे साथ हैं। ओम प्रकाश, अभिसार ये जानना चाहते हैं कि ये जो लेटर लिखा गया है PNB की तरफ से लुकआउट नोटिस जारी करने का, कब नीरव मोदी भागा? इस लेटर इशू करने से पहले या FIR दर्ज होने के बाद एग्जैक्टली कब गया देश के बाहर?
देखिए, ये लेटर जो है 29 जनवरी 2018 को Punjab national bank के डिप्टी जनरल मैनेजर ने ये चिट्ठी लिखी थी सीबीआई के जॉइंट डायरेक्टर Mumbai को, और अवनीश नापालिया हैं deputy general manager Punjab National Bank zonal office Bombay. उन्होंने साफ तौर पर ये चिट्ठी में कहा था कि इन लोगों के खिलाफ जारी कर दिया जाए लुकआउट नोटिस की, क्योंकि ये लोग देश से भाग सकते हैं। We also requested you that a lookout notice be also issued against the above name person, यानी कि इन लोगों के खिलाफ जारी कर दिया जाए लुकआउट नोटिस, ये लोग भाग सकते हैं। उनतीस जनवरी को चिट्ठी लिखी गई, इकतीस जनवरी को सीबीआई ने इस मामले में विभिन्न आपराधिक धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज किया, लेकिन सीबीआई के जो सूत्र बता रहे हैं उसके मुताबिक नीरव मोदी FIR दर्ज होने के पहले ही वापस चला गया, देश से बाहर चला गया। अब उसको ये इन्फॉर्मेशन किसने दी, सबसे महत्वपूर्ण बात यह, क्या उसे ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन मिली थी? तो सीबीआई इन तमाम बातों की जानकारी जांच कर रही है कि नीरव मोदी आ, अपने किसी काम से गए थे या फिर किसी इन्फॉर्मेशन के आधार पर गए थे, लेकिन फिलहाल नीरव मोदी इस FIR के दर्ज होने के पहले ही देश से बाहर चले गए थे।
जी,
जी अभिसार, यानी FIR दर्ज होने से पहले ही भाग गए, देश से चले गए, तभी भागने का शक जताया जा रहा है नीरव मोदी का। सवाल यह है कि क्या उन्हें पहले से इस बात की भनक लग गई थी?
और यही वजह है कि हम ABP News पर यह सवाल उठा रहे हैं कि आखिर किसने बताया नीरव मोदी को, जिसके चलते वो हमारी गाढ़ी कमाई को लेकर इस देश से बाहर भाग गया है। कितने बड़े लोग हैं, एक डायमंड किंग, दूसरा ज्वेलरी किंग। आइए देखते हैं घोटाले में जो लोग फंसे हैं वो कितने बड़े लोग हैं। देखिए, नीरव मोदी जो कि ज्वेलरी डिजाइनर, मेहुल चौकसी गीतांजलि जेम्स का चेयरमैन, नीरव मोदी कुल संपत्ति ग्यारह हजार एक सौ अट्ठावन करोड़। टर्नओवर मेहुल चौकसी का हमने आपको बताया। देश विदेश में मेहुल चौकसी का चार हजार स्टोर्स, नीरव मोदी देश विदेश में हीरे का कारोबार। नीरव मोदी भारत में पिचासीवां सबसे अमीर शख्स माना जाता है और मेहुल कई बड़ी कंपनियों के मालिक।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।